डिप्लोमा वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। इसमें अगर फॉर्म नहीं भरा तो बहुत पछताओगे, ये इसलिए लिखा है क्योंकि इसमें कंपटीशन बहुत कम होने वाला है, तो इसलिए आप लोग इसको ज़रूर ध्यान से देखें और वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप लोगों का कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो। और अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और हमारे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। चलिए आगे चलते हैं वीडियो में। Maharashtra state power generation company limited, ये एक state psu है जो कि स्टेट government के अंडर में आता है। ये हाईली पेड प्रोफाइल job है, तो इसमें आप लोगों को बहुत ही अच्छी खासी vacancy निकली हुई है जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो अभी ये वीडियो मैं doploma holders के लिए बना रहा हूँ, जिसमें तीन स्ट्रीम्स को उन्होंने इन्वाइट किया है, जिसमें mechanical engineering और आपका electrical engineering और instrumentation engineering है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को अच्छे से डिटेल देने वाला हूँ। तो इसमें मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि कितनी vacancy कहाँ पे दी गई है। mechanical स्ट्रीम के लिए यहाँ पे जो दी गई है vacancy, इसमें टोटल वैकेंसीज आपका दिया हुआ है 116 vacancy. 116 vacancy जो टोटल है, इसमें से 48 vacancy आपका दिया गया है जनरल स्ट्रीम वालों के लिए और बाकी रिजर्व है। तो reservation में इसमें किस तरह का reservation है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सबके लिए reservation का अलग-अलग criteria है, जो जिस criteria को फुलफिल करता है उसमें वो vacancy फुलफिल कर सकता है। तो अभी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ इसके बारे में। नंबर ऑफ सीट्स आप लोग इसमें देख सकते हैं। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसमें आप लोगों को आराम से अपना ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए भी लिंक दे दूंगा, जिसमें आप लोग क्लिक करके डायरेक्ट फॉर्म भर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं। और मैं इसमें फ़ीस से रिलेटेड और कितना पे स्केल है उससे रिलेटेड सारी जानकारी और क्या डिग्री इसके लिए चाहिए होगा उसकी पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में दूंगा। तो शुरू करते हैं, जिसमें आपका mechanical engineering के लिए इसमें ओपन 23 सीट्स को इन्होंने इनवाइट किया हुआ है, जिसमें 23 सीट्स में mechanical के जनरल के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं और बाकी टोटल 48 सीट है जनरल में। और बाकी आपका electrical में ठीक इसी तरह से आपका 23 सीट यहाँ पे दिया गया है और instrumentation में 14 सीट दिया हुआ है जो कि आपका ओपन है। इसमें कहीं से भी कोई भी छात्र किसी भी स्टेट का होने से वो फॉर्म भर सकता है। और बाकी डिपार्टमेंटल वालों के लिए भी कुछ इसमें सीट्स ऑलरेडी रिजर्व रखी गई हैं जो कि यहाँ पे हैं। तो ये जो उसमें ऑलरेडी काम कर रहे हैं state psu में उसके लिए है, तो इसको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होंगी, क्या-क्या एक्सपीरियंस, क्या-क्या criteria मांगा गया है। तो ये नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, इसमें आप लोगों को दिया गया है कि क्या-क्या इसमें criteria चाहिए, तो जिसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आप लोगों को, आप लोग ध्यान से देखिएगा।
तो इसमें है जूनियर इंजीनियर के लिए पे ग्रेड जो है वो आपका सैंतीस हज़ार तीन सौ चालीस से स्टार्ट है। तो दोस्तों सैंतीस हज़ार तीन सौ चालीस जो ये बेसिक पे स्केल है, ये बहुत हाई फाई पे स्केल है। इसमें जो आपका पेमेंट बनेगा जनरल पेमेंट, वो आपका अप्रॉक्सीमेट सेवेंटी थाउजेंड के जैसा पड़ेगा। तो आ, इसमें अभी आपका क्या मांगा गया है, ये यहाँ पे सीधा लिखा गया है कि diploma in mechanical, diploma in mechanical, diploma in electrical power engineering, electrical and power engineering and technology, और इंस्ट्रूमेंटेशन स्ट्रीम के लिए diploma in instrumentation, electronics, electronics and telecommunication from recognise university. तो इन स्ट्रीम वाले सभी छात्र फॉर्म को भर सकते हैं। और उसके बाद इसमें अगर कोई एक्सपीरियंस की बात की जाती है तो आप लोग इसके लिए परेशान नहीं होइएगा दोस्तों। इसमें जो डिपार्टमेंटल लोगों के लिए फॉर्म फिल करने के लिए उनके लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो इसमें जो फ्रेशर्स कैंडिडेट हैं वो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें अब बात करते हैं एज लिमिट की। तो यहाँ पे एज लिमिट और सारी क्राइटेरिया दी गई है। एज लिमिट इसमें थर्टी एट ईयर है, thirty eight year age limit है दोस्तों। तो इसमें कुछ ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। आप 18 ईयर से 38 ईयर के बीच में जो भी जनरल के लोग हैं वो फॉर्म भर सकते हैं। और अलग-अलग रिलैक्सेशंस के लिए, अलग-अलग कैटेगरी वालों के लिए अलग-अलग रिलैक्सेशंस की वो एज लिमिट्स हैं। तो इसको आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों। और इसके बाद आगे चलते हैं इसमें तो लास्ट डेट की बात करते हैं। इसमें फॉर्म का लास्ट डेट क्या है, तो इसमें मैं जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आप लोगों को कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो इसमें लास्ट डेट जो है वो यहाँ पे दिया गया है, last date submission of application 17 दिसंबर 2022 को है। तो इसमें आप लोग सत्रह दिसंबर से पहले आप लोगों को फॉर्म फिल करना होगा। और उसके बाद इसमें बाकी की सारी जो रिजर्वेशंस के लिए ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं वो सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप लोग इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि किसमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी। अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और उसके बाद मैं आप लोगों को थोड़ा और आगे चलता हूँ, कुछ जानकारी देता हूँ जिसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। इसमें नेम ऑफ पोस्ट जो है वो जो यहाँ पे दिया हुआ है T E C H one, ये, ये दोनों अलग-अलग इसके लिए है, vacancy है। असिस्टेंट इंजीनियर जो है इसके लिए आपको डिग्री चाहिए, तो ये डिग्री वालों के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। और ये जो जूनियर इंजीनियर है इसके लिए अलग से ये आपका डिप्लोमा चाहिए और कोई अलग से अतिरिक्त आपको कोई एक्सपीरियंस या कोई अलग डिग्री नहीं चाहिए। तो इसमें आप लोगों का जो reservation है हैंडीकैप्ड का वो यहाँ पे दिखाया गया है कि कितना हैंडीकैप्ड के लिए सीट्स रिजर्व्ड है। और उसके बाद बाकी का यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर और आपका जेई के लिए जितना फीस रिक्वायर्ड है वो मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो जो असिस्टेंट इंजीनियर है उनके लिए आठ सौ रुपया फ़ीस है। हालांकि आप लोग जूनियर इंजीनियर के लिए देख लीजिए, जिसमें जो ओपन कैटेगरी में फॉर्म भरेंगे उनके लिए ये पाँच सौ रुपये फ़ीस है, पाँच सौ रुपया प्लस जीएसटी। तो पाँच सौ रुपये का जीएसटी वही एटीन परसेंट आप लोग देख लीजिएगा।
और बाकी का ये जो आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी और reservation वाले हैं, उनके लिए ये आपका तीन सौ रुपया प्लस जी एस टी है। तो ये आपका लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के जैसा इसका reservation में और बाकी का आपका छः सौ के जैसा आपका पड़ेगा जूनियर इंजीनियर के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा फीस नहीं है, इसमें बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं और ये काफ़ी ईजी है, तो इसलिए आप लोग इसको आराम से फॉर्म फिल कर सकते हैं और इसमें ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, तो आप लोग इसको ईजीली क्रैक कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और इसमें जो कंडीशंस और सिलेक्शन प्रोसेस है वो यहाँ पे नीचे में बहुत डिटेल दिया गया है, तो आप लोग इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। और इसके बाद आप लोगों को और थोड़ा मैं बता देता हूँ इसके बारे में कि जो जनरल कंडीशंस हैं वो कंडीशंस नीचे दी गई हैं, इंपॉर्टेंट कंडीशंस भी ये आप लोग देख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे जो जो डॉक्यूमेंट नेसेसरी है वो यहाँ पे लिस्ट दिया गया है, तो आप लोग इन डॉक्यूमेंट्स को देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास है तो उसके हिसाब से आप लोग इसको फॉर्म फिल कर लीजिएगा, चेकलिस्ट में ये दिया हुआ है। और इसके बाद आपका जो फॉर्म फिल करने के लिए वेबसाइट है वो कब ओपन हो रहा है, कब क्लोज़ हो रहा है, इसके लिए यहाँ पे दिया गया है आप लोगों को डेट, तो आप लोग इसको ध्यान से देख सकते हैं। और अगर इससे जुड़ी कोई भी समस्या या कोई भी सवाल हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। धन्यवाद दोस्तों।